नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। Capital TV ब्रेकिंग में बड़ी खबर मायानगरी मुंबई से ड्रग्स मामले से जुड़ी हुई सामने आ रही है। किंग खान के बेटे Aryan Khan को 14 दिन के लिए जेल भेज दिया गया है। बड़ी अपडेट आपको बता रहे हैं, Aryan Khan के साथ आठों आरोपी को 14 दिन के लिए जेल भेज दिया गया है। इस पूरे मामले में अब तक 17 गिरफ्तारी हो चुकी है। ज्यादा अपडेट के साथ हमारी एग्जीक्यूटिव एडिटर तृप्ति जी मौजूद है। क्या कुछ ताजा जानकारी मिल पा रही है तृप्ति जी?
देखिए, Aryan Khan को जेसी में तो भेज दिया गया है, लेकिन जेसी में भेजने का मतलब ये होता है कि जेल में रुकना पड़ेगा। जो शाहरुख खान और सतीश मानशिंदे जो उनके Aryan Khan के वकील हैं, वो दोनों ही नहीं चाहते हैं। अब अभी देखिए, फैसला तो कोर्ट ने सुना दिया, बेल भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन बेल की सुनवाई होगी कल। यानी एक रात के लिए भी शाहरुख खान ये नहीं चाहते कि उनका बेटा तलोजा जेल में जाए, वही जेल जहां अर्नब गोस्वामी गए थे, आपको याद होगा। तो उस जेल से बचने के लिए अब सतीश मानशिंदे किस तरह की दलीलें दे रहे हैं कि सात बज गए हैं, इस समय तलोजा जेल जाना ठीक नहीं होगा, आप Aryan Khan को वानखेड़े में ही रखिए। यानी पूरी तरह से पूरा जोर लगाया जा रहा है। पहले तो उन्होंने कोशिश की कि अभी के अभी जो है तुरंत बेल मिल जाए और उसके बाद जो है हम आर्यन को लेके सीधे मन्नत पहुंच जाएं, लेकिन जब उन्होंने देखा भाई जज साहब तो आज सुनने को ही तैयार नहीं है, लेकिन ये रात जो है ना जेल में काटना।
तो आज किंग खान के बेटे को जेल में ही गुजारना होगा। हमारे साथ editor in chief doctor Manish ji भी मौजूद है। आज Aryan Khan लाडला बेटा जेल में ही रहेगा।
देखिए, ये जो कानूनी पक्ष तो उन्होंने बता दिया, ये कानून का जो है ये चित और पट का खेल चल रहा है। दरअसल हकीकत ये है कि जज साहब ने चौदह दिन की न्यायिक हिरासत जो दी है, इसका मतलब ये है कि इसके खिलाफ कुछ न कुछ इंक्रिमिनेटिंग एविडेंसेस हैं। ये लड़का दूध का धुला हुआ नहीं है, इसने ड्रग्स लिए हैं, इसके फ़ोन से कुछ एविडेंसेस मिले हैं जो ये बताता है कि ये चार साल से ड्रग्स ले रहा था। जनता के लिए, देश के लिए, लोगों के लिए यही बात बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि whether he is a druggist और not. Drug लेने वाला खिलाड़ी।
एक चीज मैं यहाँ जोड़ना चाहूंगी, इसमें आप ये जरूर देखिएगा कि आज जो कोर्ट की हेयरिंग हुई है उसमें एनसीबी ने साफ-साफ कोर्ट में कहा है कि ये जो सारे इकट्ठा हुए हैं, जिन आठ को पकड़ने के बारे में बोल रहे हैं, इन्हीं आठ को क्यों पकड़ा गया है। एनसीबी ने कोर्ट में कहा है कि ये क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी के लिए, यानी किसी आपराधिक वारदात को अंजाम देने के लिए इकट्ठा हुए थे, पूरी एक साजिश थी, उसके पीछे का मकसद क्या था जो वो पता लगाएगी। तो ये इतना आसान मामला नहीं है जो ये बार-बार सवाल उठाए जाए, राजनीति सिर्फ आर्यन को पकड़ लिया, आर्यन को पकड़ लिया, कुछ सोच समझ के पकड़ा होगा ना, कुछ मिला होगा तो।
तो कल सुबह 11 बजे सुनवाई होगी, क्या लगता है?
ग्यारह ग्यारह बजे सुनवाई होगी। मेरा तो एक अपना हंच है, कानून कोर्ट अपना काम करेगा, लेकिन इसको मेरा हंच ये है कि कोई भी जज बेल देने से पहले सौ बार सोचेगा, क्योंकि इसके खिलाफ एनसीबी ने जिस तरीके से, ये देखिए केस क्या है, ये बेलेबल ऑफेंस है, इसमें आसानी से बेल मिल जाता है, आसानी से इतना लंबा जाता ही नहीं। लेकिन एनसीबी की तरफ से जो दलीलें दी जा रही हैं और जो सारी चीज़ें हो रही हैं, ये सही कहा तृप्ति जी ने कि ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है कि भाई आपके पास से ड्रग्स निकल रहा है, भाई कौन निकाल रहा है, कहाँ से लेकर के आए तुम। सत्रह सत्रह लोगों की गिरफ्तारी हुई और सारे के सारी गिरफ्तारी इनके बताए हुए पते से, इनके फ़ोन के इंफॉर्मेशन के आधार पर की गई है। प्लस इंटरनेशनल, ये एनसीबी का दावा है कि इसमें इंटरनेशनल जो ड्रग माफिया है उससे इसके ताल्लुकात हैं। ये सारी चीज़ें अब कोर्ट के अंदर में जाकर के मानशिंदे साहब ये गिड़गिड़ा रहे हैं कि भाई ये इसे जो है आप आज सुन लो, बेल एप्लीकेशन लगा दिया गया, पहले से लोग तैयार करके आए थे कि भाई आज ही सुन लीजिए और आज ही इसका फैसला कर दीजिए। लेकिन मुझे लगा कि जज साहब को ऐसा लगा होगा कि कहीं लोग सलमान खान के केस को याद ना करने लग जाएं।
आपको क्या लगा?
नहीं, बात यह है कि जज साहब को समझ में तो आ गया कि वो क्यों बेल मांग रहे हैं, लेकिन दूसरी बात मैं यहाँ ये ज़रूर बता दूं कि ज़्यादातर लोगों को ये लग रहा है कि अगर बेल मिल गई तो बरी नहीं हो गया। बेल मिल गई है इसका मतलब कि वो उस अपराध में लिप्त है, उस पर पूरा केस चलेगा, ट्रायल चलेगा, लेकिन अभी जमानत क्योंकि इसमें मिलने का वो है, आप इसलिए मिल ले सकते हैं, तो जमानत तो ले ली है, लेकिन केस में क्या दांव पेच हैं और क्या सबूत हैं वो जो है पूरे केस के ट्रायल के दौरान मिलेंगे।
सर कनेक्शन तो अब फॉरेनर का भी दिख रहा है, एक फॉरेनर को भी अरेस्ट किया गया।
एक, एक ड्रग पेडलर को भी पकड़ा गया, अचित नाम है उसका। ये सारी चीज़ें हो रही है, लेकिन एक बात इसको समझिए, ये फिल्म वाले पब्लिक परसेप्शन के ही खाते हैं। हम लोग हिंदुस्तान के लोग जो हम लोगों ने खामखा इन लोगों को सिर पे बिठा रखा है, इन लोगों की हरकतें, इन लोगों की आदतें वो हिंदुस्तान के समाज के लायक नहीं है। ये बोलना पड़ेगा और कस के बोलना पड़ेगा। और दूसरी बात, ये जो गलती इन्होंने कर दी कि भाई आपने राजनीति का भी तड़का लगा दिया इसमें, Nawab Malik को खड़ा करके आप ले आए कि नहीं नहीं हमें एक महीने पहले से मालूम था कि भाई आपको जो है वो टारगेट किया जाएगा। अच्छा भाई, इतने बड़े आप जो है जासूस बन गए तो आपको पहले ही शाहरुख खान को बता देना था कि हेलो शाहरुख, तुमको फंसाया जाएगा। लेकिन जो हो रहा है वो सही हो रहा है और इस तरह के फैसले से हिंदुस्तान की जनता में एक मैसेज आता है कि आप किसी बड़े फन्ने खां के बेटे हों, गलती करेंगे तलोजा जेल में जगह मिलेगी। और ये जज साहब की तरफ से जो फैसला जो टाला गया है, अगर आज सुनवाई हो गई होती, आज उसे जमानत दे दिया गया होता, वो जेल नहीं गया होता, यकीन मानिए मैं तो जर्नलिस्ट हूँ, पब्लिक में रहता हूँ, सलमान खान को जेल नहीं भेजा गया। आठ बजे रात तक वहाँ पे सारे हाईकोर्ट के स्टाफ मौजूद रहे और उनको वहीं से रिहा कर दिया गया।
जुडिशरी की मजाक पूरा देश उड़ा रहा था कि ये कैसा जुडिशरी है कि जो इतने बड़े स्टार को सजा मिलने के बावजूद वो जमानत दे देता है। तो वैसी स्थिति आज फिर पैदा होती, जज साहब ने जुडिशरी की साख को बचा लिया है।
तो आज रात को Aryan Khan बर्गर खाएंगे या नहीं?
बर्गर खाएंगे या नहीं खाएंगे, लेकिन बर्गर के सपने जरूर देख लेंगे कि कल मैं घर पे रहूंगा। <laughs> इसकी उन्हें जरूर राहत रहेगी, लेकिन तलवार लटकी रहेगी। केस अगर मजबूत हुआ तो ये जेल भी आने वाले दिनों में जा सकता है।
क्या लगता है सर आपको कल क्या कुछ होगा ग्यारह बजे?
देखिए, मेरा तृप्ति जी तो कानून की जानकार हैं, वो कह रही हैं कि भाई वो कल बेल मिल जाएगा तो वो मानना पड़ेगा, लेकिन मेरा हंच है कि बेल इस स्थिति में नहीं देनी चाहिए। मैं बार-बार कह रहा हूं कि ये ऐसा केस है जिसको एनसीबी, जुडिशरी, सरकार, सारी एजेंसियों को एक एग्जाम्पल बना करके पेश करना चाहिए कि ताकि फिर कोई युवा इस रास्ते पे जाने की हिम्मत ना करे और ये एग्जाम्पल नहीं बन पाता है, ऐसे ही लोग छूट जाते हैं, तो ये देश के लिए अच्छे संकेत नहीं है।
तृप्ति जी, आप अपने शो खबरों की खबर से हर दिन अपने दर्शकों को दिखाती हैं क्या ये पूरा मसला है, एक एक पहलू की जानकारी आप अपने शो में देती है। आपसे ये जानना चाहेंगे, जैसा कि सर ने कहा, क्या लगता है कल आसान है बेल मिलना?
बिल्कुल, मैं, मुझे वो बात उनकी अपनी जगह सही है कि एक मैसेज जाना चाहिए, लेकिन जो भारत का कानून है, जो एनडीपीएस कानून है, उसमें जिस धाराओं के तहत आर्यन को गिरफ्तार किया गया है, उसमें क्योंकि छः महीने तक की सज़ा होती है और बेल मिलने का प्रावधान है, अगर उसके अलावा कोई संगीन कोई ऐसे सबूत मिले हैं या कोई जानकारी मिली है तो फिर हो सकता है कि एनसीबी की तरफ से बोला जाए। हालांकि जो आज द-, दलीलें दी गई हैं वो इसीलिए दी गई थी कि पुलिस कस्टडी में भेजा जाए, यानी एनसीबी की कस्टडी में बाहर वापस लिया जाए। लेकिन जिस तरह से जो कानून के हिसाब से देखा जाए, मनीष जी जो आपने बता रहे हैं वो सही है, वो देश की भावनाएं हैं, वो ज़्यादातर लोगों के, लेकिन कानून के लिहाज से देखा जाए तो ये एक बेलेबल ऑफेंस है, इसलिए बेल मिल सकती है।
एक लास्ट सवाल करूंगी, अब बाइकॉट शाहरुख खान चल रहा है,
बायकॉट शाहरुख खान चल रहा है और इस पूरे केस के बाद ये जितने सेलिब्रिटीज़ शाहरुख खान के सपोर्ट में आए हैं, उनको देश की जनता शाहरुख के सपोर्ट में नहीं देख रही है, उनको देश की जनता ड्रग्स के सपोर्ट में देख रही है। और जो गलत चीज़ का सपोर्ट करेगा फिर वो कितना ही बड़ा सुपरस्टार क्यों ना हो, जनता की नज़र में उसको कभी सपोर्ट नहीं दिया जाएगा। फिर आप चाहे ऋतिक रोशन को ले आए, पूजा भट्ट को ले आए, सुनील शेट्टी को ले आए, जब किसी के घर का बच्चा ड्रग्स में फंसता है इन जैसे लोगों को देख के तो गालियां भी नहीं पड़नी चाहिए, क्योंकि ये अपने आप को आइडल समझते हैं ना, अपना फिटनेस रिजीम, अपना डाइट और अपना ये, जब ये सब दिखाते हो, जब तुम्हारा बच्चा ड्रग लेता है और फिर आराम से कूल पार्टी करता है, तो उससे भी तो यूथ बहुत ज़्यादा इंप्रेस होता है। तो ये चीज़ गलत है, ये कौन बताएगा? तो ऐसे लोगों को सपोर्ट करने वाले, शाहरुख खान को सपोर्ट करने वाले, सपोर्ट करने वाले क्या उनकी पेरेंटिंग पे सवाल उठाना चाहिए कि आपको अगर चार साल से पता था आपका बेटा नशा करता है तो आपने रोकने की कोशिश क्यों नहीं की, आपने छोड़ दिया उसको, तो आज
वो भी चार, चार साल से ले रहे थे।
तो अब आज क्या है, आपने बोल दिया यह स्कूल लाइफ, ये स्टार लाइफ होती है, इनका बोलते हैं कि स्टार किड्स की लाइफ ऐसी होती है, पार्टीज करते हैं, इनके अंदर बहुत स्पेस दिया जाता है बच्चों को, वो स्पेस में ऐसा जाता है कि फिर वो किस बेस में मिलते हैं पता ही नहीं चलता है उनका, और फिर ऐसे माँ बाप परेशान होते हैं।
चलिए, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया तमाम अपडेट देने के लिए। तो बड़ी खबर आपको बता दें, ड्रग्स मामले से जुड़ी बड़ी खबर, Aryan Khan को 14 दिन के लिए जेल भेज दिया गया है और उसके तरफ से बेल वारंट भी जारी किया गया है, जिसको लेकर कल सुबह 11 बजे सुनवाई होगी। इस पूरे खबर पर Capital TV की नजर बनी हुई है। ड्रग्स मामले की पल पल की जानकारी आपको देते रहेंगे, देखते रहिए Capital TV. फिलहाल कैमरा पर्सन राजकुमार के साथ मैं पूजा, Capital TV.